दोस्तो नमस्कार आप देख रहे हैं रंगारंग इंडिया दोस्तो ये जो आप गाड़ी देख रहे हैं उसे वैक्यूम ट्रक या वैक्यूम टैंकर कहते हैं इसमें ट्रक पर टैंकर बना होता है और इसी के साथ लगा होता है हाई प्रेसराइज पाइप या पाइप देख सक इसके जरीए हम सेफटी टैंक की सफाई करते हैं साथ ही साथ अगर गटर चौक अप है पुरा जाम है तो उसे भी हम साफ करते हैं इस गाड़ी की जरीए तो इसमें आप देख सकते हैं हाई प्रिसराइज पाइप लगा है इसकी छमता है साधी तीन हजार लिटर यानि साधी 3,000 लिटर मलबा आप इसमें एक साथ रख सकते हैं और मलबा को भरने में टाइम लगता है चार से पांच मिनट तो ये हाउसिंग सोसाइटी का सेफटी टैंक खाली किया जा रहा है वैसे सेफटी टैंक की सफाई लेवर से भी करवा सकते हैं लेकिन ये वैक्यूं ट्रक से स मलवा लेकर के जा रहा है housing society से जे देखे garden में देखे pipe जा रहा है और garden में शेफ्टिक tank बना हुआ है तो pipe को ले जाया गया है गार्डन में बने शेफ्टिक tank में और वहाँ पर शेफ्टिक tank का मलवा खाल किया जा रहा है यह आप देख सकते हैं यह सेप्टिक टैंक है और सेप्टिक टैंक में ही हाई प्रेस्राइज पाइप डाला हुआ है यह वैक्यूम ट्रक में लगी हुई वैक्यूम मसीन है और उसकी सहारता करने के लिए यह प्रेस्राइज पाम्प आप देख सकते हैं तो इस वैक्यूम ट्रग के साथ काम करने वाले हरीश से मैंने इसके बारे में जानकारी ली कि आखिर ये वैक्यूम ट्राक है किया तो उसने पूरे विष्थार से इसकी जानकारी दी तो उसने क्या बताया आप सुन सकते हैं कि अपना सेप्टी टेंग नथनुक के लिया है और इससे दो से पानि से खीज भी सकते है और छोड भी सकते हो इसके गटर चौक रहते है ना बलॉक इसको पानी से भर के उसमें प्रेशर मारके उसका चौक भी खोल से दो शिश्टम अर इसका ताकत भूलेगा ना तो आसी फी पाँ मिन्ट में गाड़ी भर जाती है, 80 फीट लंबे से, और उससे जास्ती भी लगाते हैं, हम लोग कभी कभी 7500 फीट, पाइब लगाते हैं, पस 3-4 मिन्ट जास्ती लेती है, वेकिन लेती है, इतना ताखत तो है कि 7120 फीट लग खीच सकती है, इसका मेन मसीन किधर में है, मेन मसीन को लेकर वह इंजन आते हैं प्युट्यू रहता है, और यह प्युट्यू प्वंप, जिसको अपन प्युट्यू गोल रहे है, वेकियूं, और यह वेकियूं सिस्टम है, और यह फिल्टर दिया है, उसका, सेफ्टिक टैंक की हमेशा साब सफाई कराते रहें, तो वाज इतना ही नमस्कार